क्या आप government jobs की प्रिपरेशन कर रहे हैं? अगर हाँ तो ये वीडियो आपके लिए। दोस्तों, मैं Deepak Patidar और आप देख रहे हैं Deepak Patidar यूट्यूब चैनल। दोस्तों, आज की वीडियो में मैं सौर मंडल से संबंधित कुछ क्वेश्चन बताऊंगा, जो कि कुछ गवर्नमेंट एग्जाम्स जैसे railway JE, SSC JE, Indian air force X and Y group, Indian army, loco pilot जैसी तमाम government jobs में पूछे जा चुके हैं। दोस्तों, ये क्वेश्चंस आपकी गवर्नमेंट जॉब की प्रिपरेशन के लिए बहुत ही हेल्पफुल रहेंगे। सो लेट्स बीइंग फ्रेंड्स, हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, सौर प्रणाली के खोजकर्ता कौन है? तो दोस्तों, सौर प्रणाली के खोजकर्ता koparnix है। सेकंड क्वेश्चन है हमारा, सौरमंडल में ग्रहों की कुल संख्या कितनी है? तो दोस्तों, सौरमंडल में ग्रहों की संख्या कुल आठ है। हमारा तीसरा क्वेश्चन है, ग्रहों के गति के नियम के प्रतिपादक कौन थे? तो ग्रहों के गति के नियम के प्रतिपादक keplar थे। चौथा क्वेश्चन है हमारा, सबसे बड़ा एवं भारी ग्रह कौन सा है? दोस्तों, सबसे बड़ा और सबसे ज़्यादा भारी ग्रह बृहस्पति है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन, पांचवा क्वेश्चन हमारा है, सौरमंडल का सबसे छोटा ग्रह कौन सा है? सौरमंडल का सबसे छोटा ग्रह बुध है, जिसे मरकुरी भी कहा जाता है। नेक्स्ट छठा क्वेश्चन हमारा है, सूर्य से सबसे निकट स्थित ग्रह कौन सा है? तो फ्रेंड्स, सूर्य से सबसे निकट स्थित ग्रह बुध मरक्यूरी ग्रह है। सेवेंथ क्वेश्चन हमारा है, सूर्य और पृथ्वी से सबसे दूर स्थित ग्रह कौन सा है? तो दोस्तों, हमारा सूर्य और पृथ्वी से सबसे दूर स्थित हमारा ग्रह जो है वो वरुण ग्रह है। आठवां क्वेश्चन हमारा है, पृथ्वी के सबसे निकट स्थित ग्रह कौन सा है? तो दोस्तों, पृथ्वी के सबसे निकट स्थित ग्रह शुक्र ग्रह है। नाइन्थ क्वेश्चन हमारा है, पृथ्वी के पड़ोसी ग्रह कौन-कौन से हैं? दोस्तों, पृथ्वी के पड़ोसी ग्रह शुक्र और मंगल ग्रह है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, पृथ्वी का उपग्रह कौन सा है? तो पृथ्वी का उपग्रह चंद्रमा है, जो कि एक जीव, जीवाश्म ग्रह है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पृथ्वी का निकटतम तारा कौन सा है? तो दोस्तों, पृथ्वी के सबसे निकटतम तारा है सूर्य है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, सूर्य का निकटतम तारा कौन सा है? तो दोस्तों, सूर्य का निकटतम तारा है praxima sentury कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, सर्वाधिक चमकीला एवं गर्म ग्रह कौन सा है? दोस्तों, सर्वाधिक चमकीला और सबसे ज़्यादा गर्म ग्रह शुक्र ग्रह होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सर्वाधिक ठंडा ग्रह कौन सा है? सर्वाधिक ठंडा ग्रह वरुण ग्रह होता है।
नेक्स्ट, सर्वाधिक उपग्रहों वाला ग्रह कौन सा है? दोस्तों सर्वाधिक उपग्रह वाला ग्रह बृहस्पति है, जिसके 67 उपग्रह होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बिना उपग्रहों वाला ग्रह कौन सा है? दोस्तों बिना उपग्रहों वाला ग्रह बुध और शुक्र है, जिनके कोई ग्रह उपग्रह नहीं होते हैं। नेक्स्ट है, लाल और हरा ग्रह कौन सा है? तो क्रमशः लाल ग्रह मंगल होता है और हरा ग्रह वरुण होता है। तो इसका आंसर आएगा क्रमशः मंगल तथा वरुण। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पीला तथा नीला ग्रह कौन सा है? तो इसका आंसर आएगा क्रमशः बृहस्पति और पृथ्वी, क्योंकि बृहस्पति ग्रह पीले रंग का होता है और पृथ्वी नीले रंग की होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लेटा हुआ ग्रह किसे कहा जाता है? तो लेटा हुआ ग्रह अरुण को कहा जाता है, जिसे हम Uranus भी कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सर्वाधिक गैसों से घिरा ग्रह कौन सा ग्रह है? सर्वाधिक गैसों से घिरा ग्रह अरुण है, जिसे हम Uranus कहते हैं।
फ्रेंड्स, आई होप ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा। अगर हाँ तो हमारे वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन ज़रूर दबा दीजिए ताकि आपको इसी तरह की वीडियोस की अपडेट मिलती रहे। Thank you for watching this video.